मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज के वीडियो में Rajasthan जीके के 25 बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके और ये सभी प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखेगा। साथ ही रोजाना Rajasthan जीके के ऐसे important question पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको डेली Rajasthan जीके के ऐसे important question के वीडियो मिलते रहेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने, Rajasthan राज्य का पहला सौर ऊर्जा आधारित रेफ्रिजरेटर कहाँ स्थापित किया गया? बहुत important question है, जल्दी से आप लोग आंसर बताइएगा कि Rajasthan राज्य का पहला सौर ऊर्जा पे चलने वाला रेफ्रिजरेटर कहाँ पे स्थापित किया गया? तो जवाहर चिकित्सालय जैसलमेर के अंदर, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू की बात करें, Rajasthan के किस जिले में 100 मेगावाट का सौर प्रकाश वोल्टीय विद्युत संयंत्र स्थापित किया गया? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Rajasthan के किस जिले में 100 मेगावाट का सौर प्रकाश वोल्टीय विद्युत संयंत्र स्थापित किया गया? तो ये जोधपुर के अंदर, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करें, Rajasthan में ऊर्जा पे आधारित शक्ति ताप ऊर्जा का लगभग अनुपात कितना है? Rajasthan में ऊर्जा की आधारित शक्ति में ताप ऊर्जा का लगभग अनुपात कितना है? तो यह 80%, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें, Rajasthan में राज्य विद्युत मंडल का विघटन कर उसके कार्य को पांच विभिन्न कंपनियों में कब हस्तांतरित किया गया? आप जानते हैं Rajasthan में राज्य विद्युत मंडल को जो है विघटन किया गया, उसको अलग-अलग किया गया और पांच भिन्न भिन्न कंपनियां बनाई हुई है। आप जानते हैं Rajasthan के बिजली विभाग के बारे में, तो वो कब किया गया उसका सन आपको पता होनी चाहिए, डेट भी आपको पता होनी चाहिए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो ये 19 जुलाई 2000 में किया गया था, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा, 19 जुलाई 2000 के अंदर। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें, निम्न में से आबियाना क्या है? आबियाना क्या है, किस प्रकार का टैक्स है जो कि प्राचीन समय में Rajasthan में लगाया जाता था? तो ये पानी का एक टैक्स होता था जिसे आबियाना कहा जाता है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं, निम्न में से किस किले पे सर्वाधिक आक्रमण हुए थे? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Rajasthan के किस किले पे सबसे ज़्यादा आक्रमण किया गया, इनमें से आपको सही उत्तर बताना है। और आप लोग ये भी बताइए कि 25 में से आपके कितने सही हुए, वीडियो के अंत में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि इससे आपकी प्रैक्टिस भी होती रहेगी और आपको ये भी पता चलता है कि आपकी तैयारी कैसी है। तो आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर ज़रूर कमेंट में देते रहिएगा। तो सर्वाधिक आक्रमण में तारागढ़ के ऊपर, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें, संयुक्त Rajasthan का नाम कब अंगीकृत किया गया? संयुक्त Rajasthan का जो नाम है कब अंगीकृत किया गया या किस डेट को या किस सन में अंगीकृत किया गया था? तो ये 26 जनवरी 1950 को इसे फाइनल जो है अंगीकृत किया गया था, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर एट की बात करें, वृहत Rajasthan के राज प्रमुख कौन थे? वृहत Rajasthan के राज प्रमुख थे महाराजा मानसिंह, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है।
क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें, मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री किसे बनाया गया था? इनमें से मत्स्य संघ का जो प्रधानमंत्री है वो किसे बनाया गया था? शोभाराम कुमावत को। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, दयानंद सरस्वती ने सत्यार्थ प्रकाश की रचना Rajasthan में कहाँ पे की? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार यह प्रश्न पूछा गया है कि सत्यार्थ प्रकाश की रचना किसने की थी, किसने की थी? दयानंद सरस्वती ने। और Rajasthan में कहाँ पे की थी ये भी प्रश्न पूछा गया है, तो ये उदयपुर में की गई थी। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, राज्य पुनर्गठन आयोग की अभिशंसा से Rajasthan को कौन सा क्षेत्र मिला है? राज-, राज्य पुनर्गठन आयोग की अभिशंसा से Rajasthan को कौन सा या क्षेत्र मिला है? तो ये सभी हैं, जिनमें सुनील टप्पा हो गया, आबू हो गया, अजमेर हो गया, तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, मत्स्य संघ को उन्नीस सौ उनचास में Rajasthan का भाग्य किस तिथि को बनाया गया? मत्स्य संघ को उन्नीस सौ उनचास के अंदर Rajasthan का भाग किस तिथि को बनाया गया था? तो पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास, पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, भारत छोड़ो आंदोलन का Rajasthan के किस शहर से सूत्रपात हुआ था? भारत छोड़ो आंदोलन जो कि पूरे भारत का एक फेमस आंदोलन है और ये काफ़ी चर्चा में रहा था, तो इस आंदोलन का जो है किस शहर से सूत्रपात माना जाता है? आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा और वीडियो के अंत में आप सभी से एक मोस्ट important question पूछा जाएगा, उसका भी आप लोग उत्तर बताइएगा। देखते कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं। तो भारत छोड़ो आंदोलन जो कि जोधपुर से सूत्रपात है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, अजमेर मेरवाड़ा को उसकी अलग व्यवस्था के कारण किस क्षेत्र सॉरी किस श्रेणी के अंतर्गत रखा गया है? अजमेर मेरवाड़ा को उसके अलग व्यवस्था के कारण किस श्रेणी के अंतर्गत रखा गया है? तो सी श्रेणी के अंतर्गत, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें, निम्न में से मत्स्य संघ का नाम किसके द्वारा दिया गया? मत्स्य संघ का जो नाम है वो किसके द्वारा दिया गया? तो के एम मुंशी के द्वारा, ऑप्शन बी हमारा उत्तर है। ये प्रश्न भी कई बार पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, श्री गोकुल भाई भट्ट किस प्रजामंडल से संबंधित है? गोकुल भाई भट्ट जो है किस प्रजामंडल से जुड़े हुए थे? तो सिरोही प्रजामंडल से, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, वृहत Rajasthan का प्रधानमंत्री कौन था? वृहत Rajasthan का प्रधानमंत्री कौन था? तो हीरालाल शास्त्री, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की बात करें, Rajasthan संघ का अंतिम निर्माण कब हुआ था? Rajasthan संघ का अंतिम निर्माण जो है कब हुआ था? अट्ठारह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें, निम्न में से तलवार बंधाई क्या थी? तलवार बधाई जो है वो क्या थी? उत्तराधिकारी एक शुल्क होता है जो हर बार लिया जाता था प्राचीन समय में। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है, जिसे तलवार बधाई भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बीस की बात करें, केसरी सिंह बारहठ की मृत्यु कब हुई थी? केसरी सिंह बारहठ की जो मृत्यु वो किस सन के अंदर हुई थी? तो चौदह अप्रैल उन्नीस सौ इकतालीस में हुई थी। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करें, मेवाड़ का अंतिम रावल राजा कौन था? मेवाड़ का अंतिम या लास्ट रावल राजा कौन था? तो रतन सिंह जो अंतिम रावल राजा थे मेवाड़ के। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बाईस की बात करें, जोधाबाई का वास्तविक नाम क्या था? जोधाबाई का रियल नाम क्या था? हरकाबाई, जिसे जोधाबाई कहा जाता है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करें, कीर्ति स्तंभ की निर्माण योजना का सूत्रधार कौन था? कीर्ति स्तंभ की निर्माण योजना का जो सूत्रधार है वो थे जेता। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करें, निम्न में से राजसमंद झील का निर्माता शासक कौन था? राजसमंद झील का निर्माता शासक था राज सिंह। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की बात करें, निम्न में से जोधपुर के शासक अजीत सिंह की धाई का क्या नाम था? जोधपुर के शासक अजीत सिंह की धाई का क्या नाम था? धाई के बारे में आप जानते हैं किसे कहा जाता है, तो उनकी धाई का नाम था गोरा धाई। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। चलिए दोस्तों बात करेंगे आज का मोस्ट important question आप सभी के सामने। इसका आंसर आप लोग कमेंट में जरूर दीजिएगा। अगर आपको उत्तर नहीं पता है तो भी आप लोग कोशिश जरूर कीजिएगा, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। नरपति, अश्वपति और गणपति, हालगुरु आदि की उपाधियाँ किस मेवाड़ के महाराणा की थी? नरपति हो गया, अश्वपति हो गया, गणपति हो गया, हालगुरु, ये सारी उपाधियाँ किस मेवाड़ के शासक की थी? सही उत्तर आप लोग कमेंट में बताना, और ये भी बताना कि पच्चीस में से यहाँ पे कितने से भी ईमानदारी से कमेंट कीजिएगा। किसी भी क्वेश्चन को लेके कोई डाउट और राय या सुझाव देना आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है लाइक कर देना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा। आपको डेली rajasthan GK के ऐसे ही important question के वीडियो मिलते रहेंगे। And thank you, best of luck, bye bye.